हेलो दोस्तो आज हम डिसकस करने वाले हैं RBL बैंक के बारे में क्योंकि ये जो बैंक है दोस्तो 372 रुपीज तक गया था उसके बाद से इसमें गिरावट ही गिरावट आ रही है तो हमें अभी क्या करना चाहिए बाई करना चाहिए शिल करना चाहिए या होल्ड करना इंक्रीज या डिक्रीज होने वाला है जिससे आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो अगर लॉस है तो एक्जिट भी कर सकते हो तो देखिए दोस्तो जिनों ने भी RBL बैंक खरीदा है और इसका शेर प्राइस गिर रहा है तो मैं अभी भी बोलूँगा कि इसमें अभी भी गिरावट जारी रहेगी अगर कोई नया खरीदारी करना चाहिए तो मैं बोलूँगा कि मत खरीदारी करो अभी फ्रेश बाइ को आने वाले है क्वारे मत चल रहा है क्वार्टर मुंथ का चल रहा है इसमें सबका रिजल्ट आता है तो दोस्तों RBL बैंक का जो रिजल्ट है वह एक्सक्टेशन के कमा रहा है इससी वज़ेसे भी आपको यहां पर देख सकते हो पहले से ब्यूद्र बैंक विकनिस दिख जाधा जाधा quantity खरीदे हैं मैं उनको बोलूँगा अगर आप hold कर सकते हो patience है आपके पास तो फिर से return आएगा time लगेगा लेकिन फिर से return आएगा तो मैं यह नहीं बोलूँगा कि आप डर के या कुछ बीना decision लिए हडबड में देखिने को मिल सकती है ठीक है तो खरीदारी करके ना चले यह according to me यह मेरा रहा है तो आप लोग को थोड़ा बता देना चाहता हूँ पहले से आप लोग साथ और यहां पर देख सकते हो पहले से भारी गिरावाट आते जा रही है दोस्तों मतलब कि red red है यहां पर तो देखिए अभी market open होने वाला है तो मैं चाहता हूँ कि 15 minutes पहले कम से कम तो आपके पास यह वीडियो पहुंच जाए तो इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ कि बहुत जल्दी मैं वीडियो बंद कर रहा हूँ लेकिन मैं जो भी साम को वीडियो डालता हूँ दोस्तों वो पूरा डिटेल के साथ डालता हूँ सुबह में इसलिए ताकि आप लोग तक वीडियो जल्दी से जल्दी पहुंच जाए और आप market में action ले पाओ जो market है सुबह से साम तक का 30 तक का आप वहाँ पर action ले पाओ इसलिए मैं सुबह में वीडियो डालता हूँ और साम को मैं fully detail में वीडियो बानाता हूँ तो आप वहाँ देख सकते हो ठीक है तो मिलते हैं आने वाले अगले वीडियो में